हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह सोलह की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है पाठ नौ, डायरी, कमर सीधी ऊपर चढ़ो। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, नीचे दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए, यह व्यक्ति कौन सा कार्य कर रहा है? इस कार्य को करने के लिए उपयोग में लाई गई वस्तुओं की सूची बनाइए। तो बच्चे क्या कर रहा है? रॉक क्लाइंबिंग, इट मीन्स पहाड़ पर चढ़ने का कार्य कर रहा है। तो बच्चों आंसर है, यह व्यक्ति पहाड़ पर चढ़ने का कार्य, इट मीन्स रॉक क्लाइंबिंग कर रहा है। इसमें उपयोग होने वाली वस्तुएं हैं मजबूत मोटी रस्सी, हुक, छड़ी, कुल्हाड़ी इत्यादि। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए, इसे देखकर आपके मन में आने वाले भावों का वर्णन कविता या अनुच्छेद के माध्यम से अपने शब्दों में कीजिए। तो बच्चों यहाँ आप इस चित्र को देख सकते हैं। इस चित्र में प्रकृति से प्रेम को दर्शाया गया है। बच्चे पेड़ों पर खेल रहे हैं, चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या आपको किसी पहाड़ या पेड़ पर चढ़ने का अथवा किसी तालाब, नदी या जोहड़ में नहाने का अवसर प्राप्त हुआ है? यदि हाँ तो बताइए ऐसा करते हुए आपको कैसा अनुभव हुआ था? यदि नहीं तो कल्पना कीजिए कि ऐसा कार्य करने में आप कैसा अनुभव करेंगे। तो बच्चों आंसर है हाँ, मैं कई बार अपने गांव के बगीचे में आम के पेड़ पर चढ़ा हूँ। पेड़ पर चढ़कर मुझे बहुत अच्छा लगा है। पेड़ पर चढ़ना एक रोमांचक अनुभव होता है। तो बच्चों यदि आप कभी किसी पहाड़ या पेड़ पर या फिर किसी तालाब या नदी में नहाए हैं तो बच्चों आप उस एक्सपीरियंस को यहाँ पर शेयर करेंगे, यहाँ पर लिख सकते हैं। और यदि नहीं तो बच्चों यहाँ आप कल्पना कर कर लिख सकते हैं कि आप कैसा अनुभव करेंगे। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, यदि आपको किसी पहाड़ पर चढ़ना हो तो बताइए कि नीचे दी गई तालिका में से आप किन किन वस्तुओं को अपने साथ लेकर जाएंगे। चुनी गई वस्तुओं पर गोला लगाइए। तो बच्चों क्या क्या लेकर जाएंगे? यहाँ पर वस्तुएं हैं रस्सी, टेबल, हुक, जूते, खिड़की, टॉर्च, तौलिया, टीवी, साइकिल, ढोलक, दवाइयाँ, विटामिन सी, ग्लूकोज, पानी की बोतल, बकरी। तो बच्चों क्या क्या लेकर जाएंगे? रस्सी, टॉर्च, दवाइयाँ, विटामिन सी के प्रोडक्ट्स, हुक, ग्लूकोज, जूते, पानी की बोतल। तो बच्चों इन चीज़ों पर आप सर्कल करेंगे। अब है क्वेश्चन नंबर फाइव, सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान भरिए। विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी का नाम है। तो बच्चों ऑप्शन है धौलागिरी, नीलगिरी, माउंट एवरेस्ट। तो बच्चों आंसर है option number third Mount Everest. Next है, पहाड़ी क्षेत्रों में मौसम अधिकतर कैसा होता है? तो बच्चों ऑप्शन है गर्म, ठंडा, बरसाती। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड ठंडा होता है। नेक्स्ट है, संसार की सबसे ऊंची चोटी पर कदम रखने वाली प्रथम भारतीय महिला का नाम है। तो बच्चों ऑप्शन है बछेंद्री पाल, किरण बेदी, कल्पना चावला। तो बच्चों आंसर है option number first Bachendri Pal. Next है, आपको कक्षा का मॉनिटर बनाया गया है। मॉनिटर के रूप में अपने किन्हीं पांच कर्तव्यों के बारे में बताइए। तो बच्चों आंसर है, एक मॉनिटर को कक्षा में साफ सफाई का ध्यान रखना होता है, कक्षा के लिए कूड़ेदान, चौक एवं अन्य जरूरी वस्तुओं का ध्यान रखना होता है। वह कक्षा की समस्याओं को अध्यापक एवं प्रधानाचार्य तक पहुंचाता है। कक्षा में शांति बनाए रखना होता है। कक्षा का मॉनिटर सबके सहयोग के साथ कार्य करता है। अब है बच्चों जीवन कौशल, वर्षा जल संचयन और भूजल का पुनर्भरण। हम सभी जानते हैं कि पानी जीवन के लिए आवश्यक है, लेकिन पीने के पानी के संसाधन सीमित हैं और इसकी मांग बहुत अधिक है। इसीलिए हम सभी को जल संरक्षण की अवधारणा पर काम करने की जरूरत है। इस संबंध में वर्षा जल संचयन और भूजल स्तर का पुनर्भरण करना बहुत जरूरी है। वर्षा जल संचयन वर्षा जल को संग्रहित करने की प्रक्रिया है। भूजल का पुनर्भरण संकट की अवधि के दौरान पानी की आवश्यकता को पूरा करने का एक आसान तरीका है। अब बच्चों यहाँ पर आपके लिए गतिविधि है, ऐसे दो तरीके सुझाइए जिनमें आप घर पर बारिश के पानी को इकट्ठा करके उपयोग कर सकते हैं। तो बच्चों आंसर है, छत के पानी को टब, बाल्टी या किसी भी बड़े बर्तन में इकट्ठा करके तुरंत उपयोग में लाया जा सकता है। बारिश के पानी को ज़मीन में टैंक बनाकर उसमें एकत्रित किया जा सकता है और उसका उपयोग किया जा सकता है। तो बच्चों इस तरीके के द्वारा हम पानी को लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, वर्षा जल संचयन भूजल स्तर को बढ़ाने में कैसे मदद करता है? तो बच्चों आंसर है, वर्षा का जल तालाबों, बावड़ियों, कुओं आदि में इकट्ठा हो जाता है। उसमें से कुछ जल धीरे धीरे रिसकर भूमि में चला जाता है, जो भूजल स्तर को बढ़ाने में मदद करता है। अब है बच्चों क्वेश्चन, जल ही जीवन है विषय पर एक पोस्टर बनाइए। तो बच्चों आप इस तरीके से जल ही जीवन है इस विषय पर एक पोस्टर बनाएंगे। संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। हम अपने विचारों के वशीभूत हैं। अगर हम अपनी सोच नहीं बदल सकते तो हम कुछ भी नहीं बदल सकते। खाद्य रंग है पीला। पीले रंग के खाद्य पदार्थ उदाहरण के लिए केला, आम, पीली दाल आदि खाएंगे। खेल है टिक टैक टो, चिड़िया। गतिविधि है पौधों को पानी देंगे। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दैनिक दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें।
बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.